जय हिंद जय भारत दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं आशा करता हूं आप सब अभी बढ़िया ही होंगे। आप इस video को क्लिक किए हैं, इसका मतलब ये है कि आपको जानना क्या है, थल समीर एवं समुद्र समीर ये आखिर है क्या। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपसे पूछ दिया जाए कि थल समीर या समुद्र समीर क्या होता है, किसे कहते हैं, इससे आप क्या समझते हैं, इसका परिभाषा क्या होता है, आप बहुत ही आसानी से बताइए, तो आप घबराइए मत। आज के इस video में आपको क्लियर होने वाला है। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि क्या होता है, किसे कहते हैं, इससे आप क्या समझते हैं, इसका परिभाषा क्या होता है, कुछ भी रहे मेरे प्यारे साथी, बस आपको वही लिखना है जो मैं आज के इस video में आपको क्लियर करूंगा। ओके, तो यहाँ पर आप बारीकी से समझिए और मैं आपको बहुत ही आसानी से समझाऊंगा, जो कि आप आज के बाद भूलेंगे नहीं, ठीक है। और आपको तो पता ही है, भूलना और न भूलना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। ओके, और गाइज यहाँ पर आप आसानी से ध्यान देने का प्रयास कीजिए। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि ये हमारा समुद्र समीर ये आखिर होता क्या है। तो इजी वे में आपको दिख भी रहा होगा समुद्र समीर, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं sea breeze. तो यहाँ पर हम आपको एक एक अर्थ बताते हैं। समुद्र तो आपको पता है, जी हाँ, आपको आसानी से पता है। समीर का मतलब हमारा क्या होता है, हवा। कौन सी हवा, तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, यानी जो हमारा जो मंद गति, यानी जो स्लो से कह सकते हैं, जो धीमे धीमे, इजीली समझे तो धीरे धीरे, ओके, जो हवा धीरे धीरे बहती है उसे हम क्या कहते हैं, समीर कहते हैं। लेकिन बात हमारा आ जाता है समुद्र समीर का। तो आप ऐसे भी समझ गए हैं कि समुद्र समीर क्या हम किसको कहेंगे। तो गाइज यहाँ पर आपको समीर का मतलब पता है कि जो हवा धीरे धीरे बहती है, मंद गति से, यानी एकदम स्लो से चलती है, वही हवा हमारा क्या कहलाता है, समीर कहलाता है। लेकिन अब बात रह गई समुद्र समीर का, तो इजी वे में आप समझ भी सकते हैं, मैंने यार परिभाषा में लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर इजीली समझ सकते हैं। तो इजीली आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको बहुत ही बारीकी से दिख भी रहा होगा, समुद्र की ओर से आने वाली हवा जो भूमि की ओर जाती हो उसे हम कहते हैं समुद्र समीर। यानी आपको बस यहाँ पर ये चीज़ें याद रखनी है कि समुद्र समीर हम किसको कहेंगे, यानी sea breeze किसको कहेंगे, यानी कि समुद्र की ओर से धीरे धीरे धीरे, यानी कह सकते हैं बोलचाल की भाषा में गते गते, ओके, यानी धीरे धीरे समुद्र की ओर से भाई अगर आपको भूमि की ओर आता हो हवा, तो आप समझिए उसे हम क्या कहेंगे, समुद्र समीर कहेंगे। ओके, तो आप इसे इजीली समझ गए होंगे। अगर आपको समझ आ गया हो तो बढ़ते हैं आगे की ओर, और यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, अब हम समझते हैं आगे की बातें, ठीक है। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो video को रोकिए और आसानी से लिखिए।
ठीक है। तो यहाँ पर परिभाषा में है कि समुद्र की ओर से आने वाली हवा जो भूमि की ओर जाती हो उसे हम क्या कहते हैं, समुद्र समीर कहते हैं या कहलाता है। आप ये सब समझ पाएंगे। ओके, अब हम समझते हैं क्या, अब हम समझते हैं थल समीर। अगर आपको थल समीर आ गया हो तो आप इजीली, सॉरी, अगर आपको समुद्र समीर आ गया हो तो आप थल समीर भी इजी वे में समझ पाएंगे। गाइज यहाँ पर आप देखेंगे तो थल समीर, थल का मतलब क्या होता है, भूमि, आप ऐसे भी समझ पाएंगे। और समीर का मतलब मैंने आपको क्या बताया कि जो हवा धीरे धीरे बहती हो, ठीक है, तो वो हवा आपको क्या कहलाती है, समीर कहलाती है। तो इजी वे में आप समझेंगे भूमि यहाँ पर हवा हो जाएगा, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा में क्या है। तो यहाँ पर आपको इजी वे में मिल भी क्या रहा है कि भूमि की ओर से आने वाली हवा जो समुद्र की ओर जाती हो उसे हम क्या कहेंगे, थल समीर कहेंगे। यानी अगर आपको यहाँ पर याद क्या रखनी है, थल समीर यानी भूमि की ओर से धीरे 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 बहने वाली हवा को हम क्या कहेंगे, थल समीर कहेंगे। ओके, आपको थल समीर आया कि नहीं आया, बस आपको यहाँ पर ये चीज़ें ख्याल रखनी है कि भूमि की ओर से धीरे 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 यानी स्लो मोशन से आपको जो हवा बहेगी वही आपको क्या कहलाएगी, यहाँ पर थल समीर कहलाएगी, या हम किसे कहते कहते हैं। ओके, तो ये सब चीज़ें हैं, बहुत ही आसान है, तो आप इसे इजी वे में समझ सकते हैं। क्या आपको यहाँ तक की बातें आई? अगर आ गई हो तो अब वीडियो को करते हैं समाप्त। बेसिकली यह वीडियो छोटा यानी कह सकते हैं आपको इजी वे में कह सकते हैं स्मॉल इसलिए बन रहा है क्योंकि मेरा जो अभी फ़ोन है ना बहुत ही ख़राब सिचुएशन से गुजर रहा है, ठीक है। तो मिलता है आपका भाई एक और नए दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहो भाई। और अब मैं, मुझे उम्मीद है कि आप मुझे सपोर्ट करेंगे जिससे मैं और भी आगे चीज़ें कर सकता हूँ। तो मिलता है आपका भाई नए दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहो और जुड़े रहो। और कोई दिक्कत हो तो यार नीचे ज़रूर लिखना, ठीक है।